हिंदुस्तान की राजनीति और न्याय व्यवस्था आपस में मैगी नूडल्स की तरह उलझे हुए रहे हैं, जो कि संविधान निर्माताओं की उस संकल्पना से एकदम विपरीत हैं, जिसमें दोनों को एक दूसरे से अलग और स्वतंत्र रखने की बात कही गई थी। अपनी सर्वोच्चता स्थापित करने की हनक और जवाहर की बेटी होने का इंटाइटलमेंट दो ऐसे कारण रहे जिसने संविधान को लहूलुहान करने में कोई कसर नहीं छोड़ी। 25 जून 1975 को प्रधानमंत्री indira gandhi ने देश में आपातकाल लागू कर दिया और सारी शक्तियाँ अपने हाथों में केंद्रित कर ली। एक दिन पहले ही, यानी कि 24 जून 1975 को Justice VR Krishna Iyer ने मछली की जान तो बख्श दी थी, लेकिन मछली के मुँह से कांटा नहीं निकाला था। आखिर जस्टिस अय्यर का इरादा क्या था और प्रधानमंत्री indira gandhi ने आपातकाल की घोषणा क्यों की? इसको समझने के लिए Justice VR Krishna Iyer के बारे में थोड़ी जानकारी जरूरी है। नमस्कार, मैं हूँ विकास और आप देख रहे हैं factSheet.
लिख सकते हैं तो लिखिए, बोल सकते हैं तो बोलिए, और चिल्ला सकते हैं तो चिल्लाइए। और अगर आप ये भी नहीं कर सकते तो जो चिल्ला रहा है उसके साथ खड़े हो जाइए।
केरल के पलक्कड़ जिले में स्थित पालाघाट में 15 नवंबर 1915 को जन्मे Supreme Court के जज VR Krishna Iyer के पिता वी वी रामा अय्यर पेशे से वकील और मालाबार के धनवान व्यक्तियों में से एक थे। जज अय्यर ब्राह्मण परिवार में जन्म होने के बावजूद अपने आप को ब्राह्मण नहीं मानते थे। जज अय्यर अपने आप को एग्नोस्टिक और सेकुलर मानते थे। उनका मानना था कि वह ब्राह्मण बाय एक्सीडेंट ऑफ बर्थ हैं। जस्टिस अय्यर ने 1935 में इंग्लिश और इकोनॉमिक्स में अन्नामलाई यूनिवर्सिटी से बीए पास किया। अय्यर साहब जर्नलिस्ट बनना चाहते थे, लेकिन नौकरी की कम संभावना के कारण पिता के कहने पर मद्रास लॉ कॉलेज से 1937 में बीएल की डिग्री हासिल की। 1938 में मद्रास हाई कोर्ट में इनरोल कराया, लेकिन अगले एक दशक तक अपने पिता के साथ मालाबार में प्रैक्टिस करते रहे। जस्टिस अय्यर के मुवक्किल दो श्रेणी के होते थे, एक अमीर उद्योगपति और जमींदार और दूसरा गरीब किसान और मजदूर। अमीरों से ज्यादा फीस लेकर गरीबों की केस फ्री में लड़ा करते थे। शुरुआती दौर में पुलिस टॉर्चर और जमींदारों के खिलाफ आवाज उठाने की वजह से और कम्युनिस्टों और Congress के कुछ बड़े नेताओं का केस लड़ने की वजह से एक लेफ्टिस्ट के रूप में प्रसिद्ध हुए। फिर आया 1946। ये वो दौर था जब जिन्ना और मुस्लिम लीग पाकिस्तान को पैदा करने में पूरी कोशिश से लगे हुए थे और हिंदुस्तान के कम्युनिस्ट पाकिस्तान की मांग का समर्थन कर रहे थे।
1946 में हुए दंगों में हमारे देश के कम्युनिस्ट जिहादी जिन्ना से कंधे से कंधा मिलाकर खुलेआम नरसंहार कर रहे थे और जज वी आर कृष्ण अय्यर अदालतों में पकड़े गए इन हत्यारों का बचाव कर रहे थे। कम्युनिस्टों ने 1948 में मतलब भारत विभाजन के बाद कलकत्ता थीसिस पेश किया। आज़ादी के समय हुई लाखों हत्याओं और बलात्कार की घटनाओं से अभी भारतीय जनमानस उबर भी नहीं पाया था, लेकिन कम्युनिस्ट पार्टी के महासचिव बी टी रणदिवे ने फरवरी 1948 में घोषणा कर दी कि जवाहरलाल नेहरू की लोकतांत्रिक सरकार पर बंदूक के बल पर कब्जा करना ही कम्युनिस्ट पार्टी का उद्देश्य है। त्रिपुरा, तेलंगाना, त्रावणकोर जैसी जगहों पर रजाकारों के साथ मिलकर खुलेआम हत्याएँ की गई। तत्कालीन गृह मंत्री सरदार वल्लभ भाई पटेल ने सख्ती से निपटने का फैसला किया। कई कम्युनिस्ट बंदूकधारी पकड़े गए, परंतु अदालतों में फिर से पैरवी करने पहुँचे justice V R Krishna Iyer. Justice Iyer का कहना था कि वह हिंसा के खिलाफ हैं और उन्होंने कभी भी कम्युनिस्ट पार्टी को ज्वाइन नहीं किया, परंतु पता नहीं क्यों अक्सर कम्युनिस्टों को अदालत से छुड़वाने में और शरण देने में जस्टिस अय्यर का नाम सामने आता रहा। मई 1948 में Justice VR kishna iyer को कम्युनिस्टों की मदद करने के आरोप में गिरफ़्तार कर लिया गया। आरोप था कि जस्टिस अय्यर ने वायलेंस करने में और छिपने में कम्युनिस्टों की मदद की थी। कन्नौर जेल में एक महीना बिताने के बाद उन्हें रिहा कर दिया गया। इस तरह जस्टिस अय्यर पहले और अंतिम न्यायाधीश बने सुप्रीम कोर्ट के, जिसने हवालात की हवा खाई हो, और शायद इसीलिए जस्टिस अय्यर जीवन भर जेल सुधार और कैदियों के अधिकारों के पक्ष में खड़े रहे। उन्नीस सौ बावन का चुनाव स्वतंत्र भारत का पहला आम चुनाव था, जिसमें लोकसभा और विधानसभा का चुनाव एक साथ हुआ। केरल में तब मद्रास था जो Congress के खिलाफ गठबंधन बना कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया, किसान मजदूर प्रजा पार्टी और मुस्लिम लीग था। इसी गठबंधन के सपोर्ट से जस्टिस अय्यर मालाबार से निर्दलीय प्रत्याशी के रूप में विधायक बने। उन्नीस सौ सत्तावन में केरल राज्य के बनने के बाद जस्टिस अय्यर फिर से कम्युनिस्ट पार्टी की मदद से निर्दलीय विधायक बने और देश की पहली गैर कांग्रेसी सरकार बनी ई एम एस नंबूरीपाद की। नंबूरीपाद की कम्युनिस्ट सरकार में गृह मंत्री और लॉ मिनिस्टर बने जस्टिस अय्यर। गृह मंत्री के तौर पर पुलिस फायरिंग की जांच की सलाह दी, जिसको मुख्यमंत्री नंबूरीपाद ने नहीं माना और जस्टिस अय्यर को गृह मंत्री के पद से हटा दिया। उन्नीस सौ उनसठ में केंद्र की Congress सरकार ने केरल की कम्युनिस्ट सरकार को संविधान की धारा 356 के तहत डिसमिस कर दिया और जस्टिस अय्यर अपने वकालत के पेशे में वापस आ गए।
पेशे में वापस आ गए।
1960 के विधानसभा चुनाव में फिर से इंडिपेंडेंट कैंडिडेट के रूप में चुनाव लड़े, लेकिन इस बार सात वोट से चुनाव हार गए।
1960
जस्टिस अय्यर ने इस रिजल्ट के खिलाफ अपील किया और सितंबर 1961 में इलेक्शन ट्रिब्यूनल द्वारा विजयी घोषित किए गए।
1964 में ईएमएस नंबूरीपाद ने कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया को तोड़कर सीपीआईएम मार्क्सिस्ट बनाया और 1965 के इलेक्शन में जस्टिस अय्यर को अपनी पार्टी के चुनाव चिन्ह पर चुनाव लड़ने के लिए कहा, लेकिन जस्टिस अय्यर ने इंडिपेंडेंट लड़ना ही सही समझा और 1965 का चुनाव हार गए। 1965 में हुए चुनाव में सीपीआईएम की केरल में सरकार बनी और नंबूरीपाद सरकार ने तत्कालीन चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया को केरल हाई कोर्ट का जज बनाने का प्रस्ताव भेजा, जिसे chief justice of India M Hidayatullah ने स्वीकार कर लिया। वैसे तो जस्टिस अय्यर ने एक बार खुद कहा था कि मैं कभी कम्युनिस्ट पार्टी का सदस्य नहीं रहा, लेकिन मेरे बहुत सारे मित्र कम्युनिस्ट हैं। दोस्ती काम आई और 12 जुलाई 1968 को केरला हाई कोर्ट के जज के रूप में शपथ ग्रहण किया। पंडित जवाहरलाल नेहरू की मृत्यु के बाद, या कह लीजिए श्रीमती indira gandhi के प्रधानमंत्री बनने के बाद, भारतीय राजनीति के समीकरण बदल चुके थे। कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया के कई सारे नेता Congress ज्वाइन करके अपने एजेंडे को लागू करने में लगे हुए थे। इन्हीं नेताओं में एक थे Mohan Kumarmangalam, जिनके बारे में पहले एपिसोड में काफी कुछ बताया जा चुका है। Mohan Kumarmangalam पहले कम्युनिस्ट पार्टी के नेता और प्रवक्ता थे और Justice VR Krishna Iyer के पुराने सहयोगी थे। 1971 में केवल 3 वर्ष के अनुभव के बावजूद जस्टिस अय्यर को लॉ कमीशन का सदस्य बना दिया गया। indira gandhi सरकार द्वारा केरल हाई कोर्ट के 8 सीनियर जजों को छोड़कर जस्टिस अय्यर को ही लॉ कमीशन का मेंबर क्यों बनाया गया, इस बात को स्वयं जस्टिस अय्यर ने अपनी autobiography wandering in many worlds में खुलासा किया है। जस्टिस अय्यर पेज 161 पर लिखते हैं, एक दिन मेरे अच्छे दोस्त और तत्कालीन केंद्रीय इस्पात एवं खान मंत्री, Union Minister for steel and Mines, जो पहले कम्युनिस्ट पार्टी के सदस्य थे, ने मुझे फोन किया और कहा कि मैं सेंट्रल लॉ कमीशन यानी केंद्रीय विधि आयोग के सदस्य के रूप में दिल्ली जाऊं। मैं जाना नहीं चाहता था, लेकिन उनके अत्यधिक दबाव के कारण मैंने हाँ कह दिया। तब उन्होंने अपने उद्देश्य का खुलासा किया। उन्होंने तर्क दिया कि भूतपूर्व chief justice of India Gajendragadkar विधि आयोग के अध्यक्ष होंगे और मैं उनके अधीन उच्च पद पर रहूंगा। प्रधानमंत्री indira gandhi और Supreme कोर्ट मेरे प्रगतिशील क्षमता को देख और समझ पाएंगे और मुझे Supreme कोर्ट का न्यायाधीश बनाने की संभावना पर विचार करने में संभव होंगे। उनकी नज़र में, Mohan Kumarmangalam की नज़र में, Supreme कोर्ट को उसके पुरातन सिद्धांतों, रूढ़वादियों, औपनिवेशिक एवं पूंजीवादी ज्यूरिस्प्रूडेंस से बाहर निकालना जरूरी था। अतः मैंने अपना न्यायिक कार्य क्षेत्र को दिल्ली शिफ्ट करने की सहमति दे दी। Mohan Kumarmangalam ने जस्टिस अय्यर को Supreme कोर्ट लाने का रास्ता यूं ही नहीं तैयार किया था। 1971 आने से पहले ही indira gandhi सरकार के दो बड़े फैसलों, बैंकों का राष्ट्रीयकरण और privy पर्स का मामला, दोनों का सुप्रीम कोर्ट ने रद्द कर दिया था। अब indira gandhi सरकार को ऐसे जजों की जरूरत थी जो संवैधानिक मूल्यों से इतने ना जकड़े हों कि सरकार की समाजवादी नीतियों को लागू ही ना करने दे। फिर आता है वर्ष 1973। 1973 is one of the very important years of Indian modern history, just like 1942, 47, 62, 84, 90 and 2014. 24 अप्रैल 1973 के दिन chief justice of India S M Sikri के नेतृत्व में सुप्रीम कोर्ट ने स्वामी keshvanand bharti case में indira gandhi सरकार को चारों खाने चित्त कर दिया। प्रधानमंत्री indira gandhi ने भी सुप्रीम कोर्ट को जवाब देने के लिए उसी दिन तीन seniormost judges को सुपरसीड करते हुए जस्टिस AN Ray को चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया बनाने का फैसला कर लिया। चारों तरफ हाहाकार मचा, लेकिन सरकार टस से मस नहीं हुई। जस्टिस AN Ray को चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया बनाने वाले मंत्री एम कुमार मंगलम की 31 मई 1973 को, यानी लगभग एक महीने बाद ही प्लेन दुर्घटना में मृत्यु हो गई। 17 जुलाई 1973 को Justice VR Krishna Iyer को सुप्रीम कोर्ट का जज बना दिया गया। जस्टिस AN Ray द्वारा किया गया पहला अपॉइंटमेंट था जिसकी पटकथा एम कुमार मंगलम ने पहले ही तैयार कर दिया था। जस्टिस अय्यर की सुप्रीम कोर्ट में नियुक्ति होते ही जाने माने वकील सोली सोराबजी के नेतृत्व में 150 से ज्यादा वकीलों ने धरना दिया। देश के ज्यादातर वकील और जनता इस अपॉइंटमेंट से नाराज थी, क्योंकि सबको लगता था कि जस्टिस अय्यर को Mohan Kumarmangalam की वजह से लाया गया है और लेफ्टिस्ट और मार्क्सिस्ट होना उस समय सोवियत संघ और चीन का एजेंट होने की निशानी हुआ करती थी। जस्टिस अय्यर के बारे में कोई राय बनाने से पहले यह समझना आवश्यक है कि उन्होंने अपने निर्णयों से खासकर गरीब जनता के लिए रेडिकल चेंज लाने की कोशिश की। लॉ कमीशन के सदस्य के रूप में जस्टिस अय्यर गरीबों के लिए सरकारी वकील मुहैया कराने में सफल रहे। रतलाम म्युनिसिपालिटी केस में जस्टिस अय्यर खुद कोर्ट रूम से बाहर निकलकर म्युनिसिपालिटी के कार्यों का मुआयना किया। मेनका गांधी केस में right to life article 21 of Indian constitution में मानवाधिकार से जुड़े कई पहलुओं को जोड़ा। 1975 में Allahabad High court द्वारा प्रधानमंत्री indira gandhi को 6 वर्ष के लिए अयोग्य घोषित करने वाले फैसले के खिलाफ अपील पर सुनवाई का मौका मिला जस्टिस अय्यर को। गर्मी की छुट्टी में vacation bench पर बैठे जस्टिस अय्यर पर कांग्रेसियों को पूरा भरोसा था कि प्रधानमंत्री को राहत मिलेगी, लेकिन जस्टिस अय्यर बीच का रास्ता चुनकर अपनी साख बचाने की कोशिश में थे।
निर्णय क्या दिया जस्टिस अय्यर ने, इसकी चर्चा हम नेक्स्ट एपिसोड में करेंगे। लेकिन जस्टिस अय्यर ने indira gandhi को conditional stay दिया। ये स्टे देकर प्रधानमंत्री की कुर्सी बचा ली, परंतु indira gandhi को अपराध से बरी नहीं किया। इस फैसले के कारण जस्टिस अय्यर की जितनी आलोचना हुई उतनी ही प्रशंसा भी, परंतु जस्टिस अय्यर प्रधानमंत्री गांधी का फेवर खो बैठे और जस्टिस AN Ray की तरह supersession के द्वारा चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया बनने का मौका खो बैठे। फैसले के अगले दिन emergency घोषित कर दिया गया। जस्टिस अय्यर को जस्टिस पी एन भगवती के पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन जनहित याचिका का सूत्रधार भी माना जाता है। यह एक बड़ी उपलब्धि। जस्टिस अय्यर 15 नवंबर 1980 को Supreme कोर्ट से रिटायर हुए, लेकिन तब तक वे अपने फैसलों से Supreme कोर्ट पर अपनी छाप छोड़ चुके थे। फेयरवेल सेरेमनी की अध्यक्षता के लिए Supreme Court of India के बार एसोसिएशन के अध्यक्ष डॉक्टर एल एम सिंघवी राजी हो गए, जो उनके अपॉइंटमेंट का लेफ्टिस्ट होने के कारण विरोध कर रहे थे। रिटायरमेंट के बाद जस्टिस अय्यर कई सारे कमीशन आयोगों की अध्यक्षता की, जिनमें प्रमुख है Bhaskar Rao inquiry commission, committee dealing with the women prisoner, advisory panel for fundamental rights to review the working of Indian constitution and Kerala law reforms commission. 1987 में विपक्षी पार्टियों ने जस्टिस अय्यर को Congress प्रत्याशी आर वेंकटरमन के खिलाफ संयुक्त प्रत्याशी बनाया। जस्टिस अय्यर को राष्ट्रपति पद का प्रत्याशी बनाने की सबसे ज्यादा कोशिश की थी सीपीआई और सीपीआईएम ने, लेकिन भारतीय जनता पार्टी ने विपक्ष में होने के बावजूद जस्टिस अय्यर को अपना समर्थन नहीं दिया। बीजेपी लीडर लाल कृष्ण आडवाणी ने जस्टिस अय्यर को पत्र लिखकर या पहले ही बता दिया कि समर्थन क्यों नहीं देंगे। You are a handmaiden of the Soviet Union and therefore we are not in a position to support you. Lal Krishna Advani ने लिखा कि आप सोवियत संघ की कठपुतली हैं और इसलिए हम आपका समर्थन नहीं कर सकते। जस्टिस अय्यर 90 से अधिक किताबें लिखी, जो आज तक किसी भी जज द्वारा लिखी गई किताबों से बहुत ज्यादा है। जस्टिस अय्यर 2014 में अपनी मृत्यु से पहले तक काफी सक्रिय रहे और द हिंदू और फ्रंट लाइन में लेफ्टिस्ट आइडियाज को आगे बढ़ाते और प्रोपेगेट करते रहे। अगले एपिसोड में हम उन केसेस की चर्चा करेंगे जिसने भारतीय उच्चतम न्यायालय और indira gandhi सरकार को वार जोन में लाकर खड़ा कर दिया और जिसकी वजह से भारतीय न्याय व्यवस्था को अपूरणीय क्षति उठानी पड़ी। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।